लोरेंस विश्णोई ने कनाडा में इस्तीत पंजाबी सिंगर गिपिग रेवाल के घर पर अंदादूंद फाइरिंग करवाई इसके बाद गिपिग रेवाल सदमे में नजर आए लोरेंस ने बताया कि गिपिग रेवाल के घर पर फाइरिंग इस वज़े से करवाई है क्योंकि गिपिग रेवाल सलमान खान से नज़दी कियां बढ़ा रहा था अब गिपिग रेवाल ने मेडिया के सामने बताया कि उसकी सलमान खान के साथ कोई दोस्ती नहीं है वहें आज तक सलमान खान से सिरफ दो बार मिला है एक बार बिग बोश के सैट पर और दूसरी बार फिलम मोजा ही मोजा के प्रोड्यूसर ने फिलम के ट्रेलर की लॉंचिंग पर सलमान खान को बुलाया था तब मिला है इससे साफ नजर आ रहा है कि गिपिग रेवाल टैंशन में है उसको इस बात का डर है कि कहीं लोरेंस विशनोई उसका मरडर ना करवा दे इसी बात को लेकर गिपिग रेवाल ने सफाई दी है कि सलमान खान से उसका कोई संबंद नहीं है इसलिए लोरेंस विश्णोई अपना गुशा उस पर ने निकाले अब देखना ये होगा कि क्या लोरेंस विश्णोई गिपिग रेवाल को माफ कर देगा या फिर आगे कोई और एक्षन लेगा दोस्तो इस बारे में आपकी क्या राय है क्या लोरेंस विश्णोई को गिपिग रेवाल को माफ कर देना चाहिए या फिर उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं